हेलो फ्रेंड्स आजू तमारी साधे शेयर करी इस बद्दाज गुजरातियों ना फेवरेट दूदी ना मुठ्यानी रेसिपी तो मुठ्या तो आपणे घरे बनावता जोईये छे बना आज आपणे मुठ्या शागवाजी अने लोटना परफेक्ट माप सासे बनावसू साधे मसालो करवानी एवी टेप शेयर करीज के तमारा मुठ्या धर एक वक्ते एक दम सोफ्ट अने स्पॉंजी तयार थासे तो नाज तमारा आट ट्रिक्साथे एक वर मुठ्या चोकस्ती ट्राइ करवा जेवा छे तो चालो रेसिपी शरूर करिये नावी ट्रिक्साथे एक दम सोफ्ट मुठ्या बनावा मैं यह वन फोर्थ काप अने फक्त चार मोटी चमचेटलू दहीली देलू छे तेमा बे मोटी चमचेटलू तेल एटकरी ने दहीयाने तेलने एकदम सारेते मिक्स करी लए तो दहीयाने तेल एकदम सारेते फेटाईने मिक्स थाई गया छे अवे मसाला मा अड़्धी चम्चेटलो हर्दर पाउडर, स्वात प्राणे मीठू, एक चम्चेटलो लाल मच्चू पाउडर, एक चम्चेटलो धाना जीरू पाउडर, अड़्धी चम्चेटलो गरम मसाला पाउडर, एक पींचेटली हींग, अड़्धी चम्चेटला अजम प्रमण आपने फक्त एक पिंचेटलू जलेवानू छे अवे सोडाने एक्टिवेट करवा माटे तिनी उपर एक चमचेटलू लिम्बूनो रास एड करी दईये जो यान दहीं खाटो होए तो लिम्बू एड ना करू अने या बद्धाज मसाला ने मिक्षर मां मिक्स करी लगे तो बद्धाज मसाला एकदम सारे ते मिक्स थेगे चे आँ मिक्षर साथे मूठिया 100% सौफ्ट बन चे तो मूठिया वाटे काचे अने फेटवाunda थी मूठ़ये एकदम सोफ्ट तेयार थाए चे आचे आने तेमासालरा एकदम सारे ते enlarल knapp पड़ी जाये थे हवे मिया ये एक मेडियम साइज औने बेक कप जेटलू दुधी नू छीन ले देलू छे तो मैं दुधी ने मेडियम साइज नी खमणी थी खमणी ले देली छे साथ एक कप जितला कोथवी ना पान और या मुठ्या मा तम्हें दूदी साथ है तमने भावता कोई पण वेजिटे बस छीना खमणी ने एट करी शाको छो अने दिखाश माते एक मोटी चमचेटली लीलाह्मरचाने पेस्ट एक चमचेटली आलदूनी पेस्ट अने एक चमचेटली लसनी पेस्ट आट करी देए हाने आवे जे बाटकिती में दूधी नू छीन ली देलो हतु ते बाटकिना माप थी में या घौन नो चाड़ो लोट एटले के आर इतनो सीच करकरो लोट ली देलो छे तो एक कप अने तेनी उपर थ्री फोर्थ कप एटले के अड़ता कप थी थोड़ो वधारे घौन नो करकरो लोट एट करी देलो छे तो चेने एकदम सेलू माप बेक अप दूदी साथे अपड़े बेक अप जिटला लोट ली देला छे और या में घौनो करकरो लोट अने चणानो लोट ली देलो छे तेना सीवाए तमे थोड़ो चुवार के बाजरी नो लोट पन एट करी शाको छो तो मुठ्याने लोट बनती वक्ते अपड़े उपर ती जरा पन पाणी एट नथी करवानू कारके मसालामा थोड़ू दही छे साथे दूदी पाण तेनू पाणी रिलेस करशे एले जो आपड़े उपर ती पाणी एट करशू तो लोट धीलो थी जसे तो तमें जो ही शागोचो हो के मैं लोट ने बांधी ली देलो थे अने तेयार इतनों सोफ्ट तयार थी हो छे तो मुठ्या माट्रे नो आपणों लोट बनताय गयो छे अई आपणे बेकप दूदी साथे बेकप जेटलों लोट ली देलो छे लोट मा अपणे घौना करकरा लोट नो उप्योग करेलो छे घौना जाड़ो एटले के कोई पन करकरा लोट नो उप्योग करवा थी करकरो लोट दूदी मा रहेला पाणी न एब्जोप करीले छे साथे मुठ्या ने अंदरती सोफ्ट ने जाड़ी दार बनावे छे अईया जो दमारी पासे घौना जाड़ो लोट एटले के करकरो लोट ना होई तो दमे घौना लोट साथे थोड़ो रवो एट करी दे जो रवाने लिदे पण मुठ्या एकदम सौफ्ट तयार थासे साथ यह आपण घवना लोडशा थे थोड़ो बेसन एड करेलोचे बेसन ती मुठ्यानो स्वाद एकदम सरसा आवेचे पण आपड़े एह वातनों खास ज्यान राखवानुचे कि आपड़े बेसन ने वधू पड़तो एड नसी करवानू चो बेसन नुप्रमान लोट मा वधी जसे तो मुठ्या थोड़ा चिकाश वाड़ा बन्चे तो ये तैयार थाईला लोट साथे मुठ्याने स्टीम करी लएए हवे मुठ्या वड़वा माटे मैं ये हाथने थोड़ो तेल वाड़ो करीली देलोचे थोड़ू मुठ्यानों मेक्षर हाथ मालाईने तेने आरितनों ओवल चेप आपी दैये हणि आवे आरितना बदधाज मुठ्याने तयार करीलेए हणि आवे मुठ्याने स्टीम करवा माटे मैं ये स्टीमाने पाच मिनिट फ़ेला गरम करीली देलोचे अवे तेनु ठाकण खोली लएए, अने अंदर राखेली काणा वाली डीश ने थोड़ा तेल थी ग्रीस करी लएए तो स्टीमर ने आरितना थोड़ू गरम करी लेवा थी मुठ्या एकदम फुलेला बने चे तो हवे ग्रीस करेली प्लेट उपर मुठ्या ने आरितना थोड़ा थोड़ा अंतरे राखी देए करके मुठ्या स्टीम थासे तेम साइज मा डबल थी जसे तो मैं मुठ्या ने राखी देला चे हवे ठाकण बन करीने मीडियम टू हाई गेस नी फ्लेम पर मुठ्या ने बार मिनिट माटे स्टीम करी लईए तो लगभग बार थी पंदर मिनिट जे उठाकण ने खोली लईए तो तमें जोई शेको चो हो के मुठ्या एकदम सारी ते फुली ग्या चे चरी नी मदथी चेक करिये तो ते एकदम क्लीन बहार आवे चे मींस से जहरा पन काचा ना थी तो स्टीमर माथी मुठ्या ने ठंडा करवा माटे काईटी लईए तो अबड़ एकदम सॉफ्ट मुठ्या तयार थे गया चे मुठ्या ने stream करती वक्ते अपणे घेसनी फिलेम हाई ज राखवा नी चे जात cigarette मुठ्या ने फक्ता बार थी पंदर मिनिट माटे stream करवा ना चे चो अबड़ मुठ्या ने वधु वार माटे stream करदे तो मुठ्या थोड़ा कठण कर बनी जाए चे चाथे एक वार मुठ्या स्ट्रीम थाई जये पची तापड़े तेने थोड़ा थंडा करीनेच कट करवाना चे चापड़े गर्मा गर्म मुठ्याने कट कर सू तो ते तूटी जसे तो ये तैयार सहीला मुठ्याने पगारी लईए तो लगबग पात थी साथ मिनिट जहो थाई क्यों चे अने मुठ्या सारी ते ठंडा सहीला चे तो ये चारी नीमद थी तीना मीडियम थिक पीस करी लईए तुमें बद्दाज मुठ्याने कट करीली देला चे एक मुठ्याने हाथ मा लईने तमने बताऊ तो तमें जोई शको चो के अंदर थी चाड़ी दार तयार थाचे अने तेने हाथे थी तोड़िये तो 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 एकदम रूजेवा सोफ्ट तयार थाचे मसालो करवानी आट्रिक्स आथे एक वर मुठ्याने जरूड़ी ट्राई करजो अने आवे मुठ्याने वगहरवा पैंड मा बे मोटी चमझेलू तेल एट करी देये तो लगबग एक मिनिट मा आज अपड़ो वगहर एकदम सारेते सतलाई गयो छे हवे मिया यां त्रोण मोटी चमझेलू पाणी ली देलू छे तेने वगहर मा एट करीने सार रिते मिक्स करी लगये तो पाणी मिक्स थैने आर रितनू बोईल थावा लाईगू छे अपड़ा मुठ्या मा आट थाई जाए ते लगबग 2-3 मिनेट जो थाई क्यों छे हवे ठाकरने खोली लए तावड मुठ्या वगहर साथे एकदम सारेते तयार थे गया छे गेसनी फ्लेम बंद करी ने तयार थाईला मुठ्या वपर थोड़ा कोथ्विना पाण स्प्रिंकल करी लगये तो अपड़ा एकदम टेस्टी दूधी ना मुठ्या तयार थे गया छे जो थाच खानू मन थाई जाए हूँ छे तो वग़ार साथे एकदम टेस्टी दूधी ना मुठ्या तयार थे गया छे मुठ्या ने वग़ार थी वखते आपनी वघर मा थोड़ू पाणी एट करेलो छे पाणी एट करवा थी पाणी नी एक स्टीम चेंटरेट था से अन्ने तेज वराड मां अपना मुठ्या एकदम सौफ्ट तयार थासे तो ये तयार थेला मुठ्या ने साउ करी लगिये तो दूदी ना मुठ्या तो अपने बना उता जोए छे पन लोट अने शाखबाजी ना परफेक्ट माप अने मसालो करवानी आठ ट्रिक साथे एकवार नाश्ता माप मुठ्या चुक्कस्ती ट्राई करवा जेवाज है जोद अमने मारी आज नी रेसीपी गमी होए तो मने कमेंट सेक्शन में जरूर थी केजो साथे मारा वीडियो ने लाइक अने फ्रेंड्स अने फेमेरी माँ शेयर करजो अने मारी चैनल ने सब्सक्राइब करवानू ना बूल सो तो फरी मढ़िये एक नावी रेसीपी साथे